Hello everyone and welcome back to our channel JKSSB ADDA 614। So friends, हमने सिलेबस शुरू किया हुआ है JKPOLICE का। आज ये मेरा लेक्चर नंबर टू रहेगा। कल हमने किया था INDUS VALLEY CIVILIZATION के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, थर्टी क्वेश्चंस किए थे। आज हम और क्वेश्चंस करेंगे। ये आपका इंडस वैली सिस्टम आज आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। जितने भी इसके ये क्वेश्चंस बनते हैं वो मैंने आपको करवा दिए हुआ है, इससे बाहर से कोई क्वेश्चन आएगा भी नहीं, ठीक है। तो ये हमारा ये कोर्स जो है आपका क्रैश कोर्स है, ये थर्टी डेज़ का टारगेट लेके चले हैं। तो सेकेंड जुलाई से ये आपका शुरू हो गया है, ठीक है। तो कोई भी क्लास मिस मत करना। आपकी क्लास पॉलिटी की भी होने वाली है अभी जल्दी शुरू, पॉलिटी के लगेंगे, दूसरी साइड ज्योग्राफी के भी यहाँ पे लेक्चर आपके शुरू हो जाएंगे। और विद द हेल्प ऑफ हम MCQs टॉपिक वाइज करके ये आपका पूरा सिलेबस हम ख़त्म कर देंगे। जब भी आपका पेपर होगा उससे पहले आपका ये वाला सिलेबस आपका ख़त्म हो जाएगा। तो बस आप अपना प्यार हमें दिखाते रहना, ठीक है। आज आपका ये INDUS VALLEY CIVILIZATION आपका ख़त्म हो जाएगा। देन वैदिक एज और जैनिज़्म और बुद्धिज़्म, इसके ऊपर एक ही वीडियो बनाऊंगा। जितने भी क्वेश्चन बनेंगे वो सारे के सारे एक ही वीडियो के अंदर कोई चालीस से पचास क्वेश्चन या तीस क्वेश्चन जितने भी बनेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो सारे के सारे इसमें कवर हो जाएगा। देन उसके बाद ये आपका पूरा एक वीडियो के अंदर हो जाएगा, ये भी पूरा एक वीडियो के अंदर हो जाएगा। मतलब आप लेके चलो कि सात से आठ लेक्चर यहाँ इसके हो जाएंगे एंशिएंट के कंप्लीट। देन उसके बाद हम मेडिवल आते हैं, फिर उसके बाद मॉडर्न पे आएंगे। तो आप सभी प्लीज़ शेयर कर देना। अब बढ़ते हैं सीधे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के ऊपर। आज का तीस क्वेश्चन पहले हमने किए थे, आज थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे। Which is the biggest Harappan civilization site? इनमें से कौन सी सबसे बिगेस्ट हड़प्पन सिविलाइजेशन थी भाई, ठीक है, कौन सी साइट थी हड़प्पन सिविलाइजेशन की? तो रोपर, लोथल, कालीबंगन या राखीगढ़। तो यहाँ पे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा आपका, या लार्जेस्ट या बिगेस्ट ये भी आएगा, तो वो है आपका Rakhigarhi, which is option number D इसका सही आंसर हो जाएगा। Question number thirty two, the great bath and great granary belongs to which site? ये ग्रेट बाथ और ग्रेट ग्रैनरी ये बिलोंग करते हैं कौन सी साइट से? कालीबंगन, बीराना, मोहनजोदड़ो या लोथल। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? मोहनजोदड़ो, ठीक है। तो ये ग्रेट ग्रैनरी है, ये इसकी सबसे ऊंची इमारत है यहाँ पे मोहनजोदड़ो की। तो ये भी आप एक क्वेश्चन इसको नोट डाउन करके रख सकते हैं। Move to question number thirty three, which of following is the only Indus city without a citadel? INDUS VALLEY CIVILIZATION की कौन सी ऐसी सिटी थी जो बिना सिटाडल के थी, ठीक है। ऑप्शन वन, टू, थ्री या फोर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चान्हुदारो, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे सिटाडल बताऊं, बाकी सभी जितने भी सिटी हैं INDUS VALLEY CIVILIZATION की, उसमें क्या होता था कि सिटाडल होता है। अब ये सिटाडल क्या होता है कि मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे, यहाँ पे टाउन या सिटी होती है, ठीक है, और यहाँ पे पहाड़ लगा लो और पहाड़ के ऊपर एक ऐसी इमारत बनाई जाती है, मतलब ऐसा ऊपर एक बिल्डिंग बनाई जाती है कि कल को अगर कहीं भी यहाँ पे कोई भी अटैक हो इस सिटी में, ठीक है, या टाउन में, तो यहाँ के जो पर्सन होते हैं वो यहाँ पे ऊपर जाके यहाँ पे चले जाते हैं अपने आप को सेव करने के लिए। तो ये बनाया जाता है सीटाडल, इसको हम बोलते हैं सीटाडल, कि अपने आप को अटैक होने से एक पर्टिकुलर जगह बनाना। ओके, I hope आपको समझ आ गया होगा। तो एक ऐसी सिटी थी इंडस की जिसके अंदर सीटाडल नहीं था, वो था Chanhudaro. Question number thirty fourth, the literal meaning of Kalibangan is. Kalibangan का लिटरल मीनिंग क्या है? देखो काली, काली का मतलब क्या होता है? ब्लैक, बैंगन आ गया, ठीक है, तो यहाँ पे ब्लैक बैंगल, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। Question number thirty five, which of following is the Manchester of Harappan civilization for its cotton trade? Question का ये मतलब है इनमें से कौन सी साइट थी जो अपने कॉटन ट्रेड के लिए फेमस थी और उसको हम नाम देते हैं मैनचेस्टर ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन। क्यों देते थे ये नाम? क्योंकि ये अपने कॉटन ट्रेड के लिए यहाँ पे फेमस थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी रोपर। अब ये रोपर कहाँ पे है? रोपर ये साइट थी, ये आपकी पंजाब में है। ओके, अगर पंजाब ऑप्शन नहीं होगा तो तब चंडीगढ़ लिख लेना। Move to question number thirty six, which site provides the first actual remains of horse bones? इनमें से कौन सी सबसे पहली साइट थी जिसके अंदर यहाँ पे घोड़ों की हड्डियां पाई गई थी? पहले घोड़े, घोड़े जो थे अननोन थे, बट यहाँ पे एक साइट तब खोदी गई थी तो उसके अंदर यहाँ पे हॉर्स के बोन्स जो हैं वो फर्स्ट मिली थी। तो वो क्या हो जाएगा भाई? Which is option number one Surkotada, ठीक है, सुरकोता आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे क्या मिला था? हॉर्स की बोन्स का एविडेंस मिला था first time. Question number thirty seven, which is the only city with oval shaped settlement? Oval shaped settlement मतलब ये ऐसा, ऐसी सिटी बनाई गई थी भाई। यहाँ पे अंदर घर थे होते थे, ठीक है, ये वाले, और ये बीच में रास्ता होता था, और इधर भी यहाँ पे, तो ये ओवल शेप्ड यहाँ पे सेटलमेंट थी। तो कौन सी वो सबसे पहली सिटी, ओनली सिटी थी जो ओवल शेप्ड सेटलमेंट थी? That is option number one Banawali, ठीक है, Banawali. Question number thirty eight, in which of following site was found the evidence of burying a dog with a human burial? इस क्वेश्चन का मतलब है कि जब कभी भी इंसान को यहाँ, जब कभी भी ह्यूमन मर जाता था तो उसको दफनाया जाता था, ठीक है, और उसका यहाँ पे अगर कोई भी यहाँ पे डॉग होता है वफादार, ठीक है, तो उसको भी अपने यहाँ पे, अ, मालिक के साथ क्या करते थे, दफना दिए जाते थे। तो ये, अ, सबसे पहला एविडेंस कौन सी साइट में मिला था आपका? रोपर, लोथल, आलमगीरपुर या बानावाली? तो इसका आंसर हो जाएगा Ropar, which is option number one आपका सही आंसर हो जाएगा इसका।
इसमें आपको दो क्वेश्चंस बन सकते हैं। एक ऐसे होता है सिंपल कि आपका नॉर्मल साइट पूछ ले, ठीक है, तो यहाँ पे रोपर आ जाएगा। अगर यहाँ पे पूछ ले कि यहाँ पे following neolithic site, neolithic site, तब इसका आंसर बनेगा कौन सा, बुर्जो होम, बुर्जो होम, ठीक है। ये आपकी नियोलिथिक साइट है यहाँ पे बुर्जो होम, और ये कहाँ पे है, वैली ऑफ कश्मीर, कश्मीर में है ये, ठीक है। ये नियोलिथिक साइट आपकी, तो ये बुर्जो होम भी इसका आंसर बनेगा भाई। Next question, question number 39, Lothal is located at. Lothal जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? लोथल एक साइट का नाम है यहाँ पे, तो ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये अहमदाबाद में लोकेटेड है। ऑप्शन नंबर 1 इसका राइट आंसर हो जाएगा। In the state of Gujarat. Ahmedabad कहाँ पे है? ये गुजरात में है, तो ये आपसे ये भी नाम पूछ सकता है, ठीक है। तो question number 40, Banawali is located at. Banawali आपकी कहाँ है? तो बानावाली आपकी साइड जो थी ये आपकी हरियाणा में है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Haryana. Move to question number 41, where is Ropar located? Ropar आपका कहाँ पे है भाई? हरियाणा, राजस्थान, चंडीगढ़, अहमदाबाद। तो मैंने अभी आपको बताया या पंजाब या चंडीगढ़, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। Question number 42, what was the strength of Indus economy? Indus की इकोनॉमी के लिए कौन सी उनका मेन पॉइंट था स्ट्रेंथ के लिए? एग्रीकल्चर था, बिजनेस था, क्रॉकरी था या पॉटरी था? भाई जो BI-, INDUS VALLEY CIVILIZATION की जो स्ट्रेंथ थी इकोनॉमी की वो थी एग्रीकल्चर, तो एग्रीकल्चर के ऊपर ये डिपेंड थे, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। Question number 43, the first metal used by man was. पहला मेटल मैन के द्वारा यूज किया गया, that is copper, option number B इसका सही आंसर हो जाएगा। Question number 44, Kalibangan is situated in. Kalibangan जो साइट है ये आपकी कहाँ पे है? Question number 45, the people of INDUS VALLEY CIVILIZATION worshipped. जो INDUS VALLEY CIVILIZATION के पीपल्स थे वो किसकी यहाँ पे पूजा करते थे? तो ये आपको मैंने बताया था पिछले लास्ट क्वेश्चन के अंदर कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, पशुपति। तो पशुपति सील थी जो INDUS VALLEY CIVILIZATION के पर्सन यहाँ पे यूज करते थे। Question number 46, in Mohenjodaro the largest building is. पहले अभी इसके प-, पहले पहले ही क्वेश्चन करवाया था आपको कि मोहनजोदड़ो के अंदर जो लार्जेस्ट बिल्डिंग थी वो कौन सी थी? That is the great granary, option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। Move to question number 47, name the oldest civilization. इनमें से सबसे ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन कौन सी है भाई पूरी? INDUS VALLEY CIVILIZATION, Mesopotamian civilization, Egyptian civilization या चंद्रगुप्ता विक्रमादित्य। तो ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो नाम है यहाँ पे, सिविलाइजेशन तो है नहीं है। तो सबसे ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन अगर पूछे तो मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन सबसे ओल्डेस्ट है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा।
Which of which one of the following age is related to Indus Valley Civilization? इनमें से कौन सी एज जो है जो रिलेट करती है INDUS VALLEY CIVILIZATION? तो दैट इज आपका Neolithic age, option number A इसका सही आंसर हो जाएगा। Move to question number 48. Which of following place presents the oldest evidence of Neolithic era? इनमें से कौन सी प्लेस है जो ये, अ, सबसे पुरानी प्लेस है जो एविडेंस करती है न्यूलिथिक ईरा का? ठीक है, option number A, B, C या डी। तो इसका हो जाएगा मेहरगढ़। तो ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। मेहरगढ़ जो है ये सबसे पुरानी यहाँ पे प्लेस है जिसका एविडेंस आपको मिलता है न्यूलिथिक ईरा का। Move to question number 49. Alamgirpur, an important Indus Valley site, is situated in which of following state? जो आलमगीरपुर है ये कौन सी स्टेट में बिलोंग करती है? ये राज्य, ओ, सॉरी, यहाँ पे राजस्थान नहीं, नहीं राजस्थान में नहीं होगी, ये उत्तर प्रदेश के अंदर है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, question number 50, Which of following Indus Valley site has yielded the evidence of a highly advanced water management system? Highly advanced water management system मतलब यहाँ पे पानी का यहाँ पे एडवांस में पानी रख लेना और बड़ा सारा यहाँ पे पानी एक जगह जमा कर लेना। तो ये सबसे पहले कौन सी इंडस वैली साइट के अंदर ये पाया गया था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा तुम्हारा भाई? इसका आंसर हो जाएगा धोलावीरा, ऑप्शन नंबर 1 इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब ये धोलावीरा साइट कहाँ पे है? तो ये आपका कच्छ में है और कच्छ आपका कहाँ पे है? गुजरात, गुजरात स्टेट के अंदर यहाँ पे कच्छ है भैया तुम्हारा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 50 के ऊपर चलते हैं। In which of following Harappan site terracotta of plug was found? Terracotta of plug was found, found ये कहाँ पे हुआ था, कौन सी हड़प्पन साइट के अंदर हुआ था भाई? इसका सही आंसर हो जाएगा बानावाली, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब ये बानावाली कहाँ पे है भाई? ये है आपकी हरियाणा के अंदर। ठीक है, बानावाली साइड कहाँ पे है? हरियाणा के अंदर। अगर कोई डिस्ट्रिक्ट पूछ ले तो यहाँ पे फतेहाबाद, फतेहाबाद। तो ठीक है, आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यहाँ पे साइट के यहाँ पे देखना पड़ेगा कौन सी स्टेट के अंदर है, यहाँ पे किसने फाउंड की है और यहाँ पे कब ये फाउंड हुई थी। तो ये डेट्स आपको देखनी है। एक मैं आपको टेबल आपको अपने इंस्टाग्राम चैनल के ऊपर शेयर कर दूंगा, तो आप वहाँ से जाके वो टेबल पूरा अच्छी तरह से पढ़ लेना, एज ए रिवीजन टिप्स आपको मिल जाएगी वहाँ से।
हमारा आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन और INDUS VALLEY CIVILIZATION यहाँ पे खत्म है। तो question number, the famous bull seal of Indus Valley was founded. एक बुल की सील है, ठीक है, ये आपकी मतलब आप स्टैंप बोल सकते हो इसको, बुल ऊपर बना हुआ है यहाँ पे, तो वो कौन सी INDUS VALLEY CIVILIZATION के अंदर फाउंड हुई थी आपकी? धोलावीरा, बानावाली, लोथल या हड़प्पा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Harappa, which is option number C इसका सही आंसर हो जाएगा। सो, आज की वीडियो के अंदर हम इतना ही रखेंगे। नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको यहाँ पे अगले तीन टॉपिक की वीडियो आपको मिल जाएगी, जिसके अंदर जैनिज्म, बुद्धिज्म और यहाँ पे वैदिक के ऊपर यहाँ पे जितने क्वेश्चन बनते हैं वो सारे के सारे हम डिस्कस कर लेंगे। So thanks for watching this video, always show your love, ठीक है, आपका प्यार हमें बस यही एक लाइक आपको चाहिए और यहाँ पे शेयर करना ना भूलें। And don't forget to subscribe JKSSB ADDA 614 channel. Instagram के ऊपर आप हमें फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज के अंदर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, और ये चैनल आप यूट्यूब के ऊपर यहाँ पे सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर करना ना भूलें, because sharing is caring. So thank you, best of luck भाई।